नमस्कार दोस्तों, welcome to my channel social Sewa. आज हम बात करेंगे BCA course के बारे में। BCA क्या होता है, कौन व्यक्ति BCA कर सकता है, bca course कितने साल का होता है, किस प्रकार की आपको इसमें पढ़ाई करनी होती है, BCA के बाद में आपके पास क्या करियर ऑप्शंस हैं। देखिए दोस्तों, आज कंप्यूटर का ज़माना है, हर व्यक्ति टेक्नोलॉजी से जुड़ा हुआ है। आज आपके हाथ में मोबाइल है, वो भी कंप्यूटर से जुड़ा हुआ है। मोबाइल में भी कंप्यूटर के बगैर कुछ नहीं है। देखिए, मोबाइल के अंदर जो कार्य है वो सारा सॉफ्टवेयर का है, कंप्यूटर का है, कंप्यूटर की लैंग्वेजेस का है। तो आप इस प्रकार के सभी काम BCA course में सीख सकते हैं, जो कि आप एक technical दुनिया में जाना चाहते हैं, technical IT sector में अपनी, अपना करियर बनाना चाहते हैं, तो आप BCA course कर सकते हैं। BCA कौन कर सकता है? BCA कोई भी व्यक्ति कर सकता है जिसने प्लस टू पास की है। किसी भी प्रकार का ऐसा कोई क्राइटेरिया नहीं है कि आपने साइंस से या मैथ से, आर्ट से, कॉमर्स से, इस प्रकार किसी भी सब्जेक्ट से आपने प्लस टू की है तो आप इसमें एडमिशन ले सकते हैं। किसी प्रकार का कोई बाउंडेशन आप पे नहीं है कि आप साइंस से होने ज़रूरी थे प्लस टू में या कॉमर्स से होने ज़रूरी थे, कॉमर्स स्टूडेंट इसको कर सकता है, ऐसा कुछ भी नहीं है। अगर आपने plus two simple plus two pass किया है, आर्ट से किया है, किसी भी सब्जेक्ट से किया है, तो आप BCA कर सकते हैं। देखिए, BCA पूरा कंप्यूटर का, इसमें आपको कंप्यूटर की नॉलेज दी जाती है, पूरी कंप्यूटर की इसमें पढ़ाई होती है। BCA bachelor of computer application होता है। कंप्यूटर में आपको उपाधि दी जाती है, कंप्यूटर क्षेत्र की आपको ग्रेजुएशन की डिग्री मिलती है। प्लस टू के बाद आप इस कोर्स को कर सकते हैं। तीन साल में इसमें छः सेमेस्टर होते हैं, उसमें आपके सेमेस्टर वाइज अलग अलग आपको पढ़ाई करवाई जाती है। फर्स्ट सेमेस्टर में आपको थोड़ा बेसिक नॉलेज दिया जाता है कंप्यूटर के बारे में, fundamental, H T M L language, Java, इस प्रकार की आपको लैंग्वेजेस पढ़ाई जाती हैं। उस पर इस प्रकार आप BCA की पढ़ाई करते हैं। देखिए, BCA में आपको पूरा कंप्यूटर की नॉलेज दी जाती है, उसके उसमें जितनी भी पढ़ाई होगी सारी कंप्यूटर से संबंधित होगी। इंग्लिश मीडियम इसमें चलता है, हिंदी मीडियम होता नहीं है। ठीक है, BCA की जितनी भी पढ़ाई होती है वो सारी इंग्लिश मीडियम होती है। अगर किसी कॉलेज में हिंदी में हो तो मुझे पता नहीं, लेकिन मैं आपको बताता हूँ ज़्यादातर कॉलेज में इस BCA की पढ़ाई इंग्लिश मीडियम में करवाई जाती है। BCA किसको करना चाहिए? जो व्यक्ति अपने अपना कैरियर IT sector में बनाना चाहता है, उस वो कंप्यूटर में अपना कुछ करना चाहता है, कंप्यूटर की दुनिया में कुछ करना चाहता है, कंप्यूटर से संबंधित कुछ सॉफ्टवेयर डेवलपमेंट, साइबर सिक्योरिटी हुआ या फिर H T M L, Java, C language, app develop, कुछ इस प्रकार की बहुत सी इसमें जॉब्स हैं, बहुत से इसमें सॉफ्टवेयर हैं जिनको आप डेवलप करना चाहते हैं, डेवलपर डेवलपर वगैरह की पोस्ट पे कार्य करना चाहते हैं, नेटवर्क की दुनिया में जाना चाहते हैं, प्रोग्रामिंग करना चाहते हैं, साइबर सिक्योरिटी में जाना चाहते हैं तो आप BCA का कोर्स कर सकते हैं, ठीक है। देखिए, आप BCA course बहुत अच्छा कोर्स है, क्योंकि इस कोर्स के अंदर सारा साइबर सिक्योरिटी जितना भी देखिए आज कंप्यूटर की दुनिया है, इसमें दिन प्रतिदिन नए नए क्राइम होते हैं। कंप्यूटर में बहुत सी हैकिंग वगैरह चलती है, कंप्यूटर में वायरस वगैरह डालते हैं लोग, किसी का कंप्यूटर हैक कर लेते हैं, किसी किसी का अकाउंट हैक कर लेते हैं। तो आपको BCA के अंदर सारी technical पढ़ाई करवाई जाती है। इसमें कंप्यूटर में वो सारे सॉफ्टवेयर के बारे में आपको जानकारी दी जाती है, जिससे आप ऐप बना सकते हैं, साइबर सिक्योरिटी कर सकते हैं, किसी भी प्रकार की प्रोग्रामिंग कर सकते हैं, किसी भी कंपनी को कोई वेबसाइट बनाकर दे सकते हैं। इस प्रकार की पढ़ाई आपको BCA के अंदर करवाई जाती है। देखिए, तीन साल का एक कोर्स होता है। तीन साल के अंदर आपको कंप्यूटर से संबंधित जो भी छोटी छोटी नॉलेज होती है वो कंप्लीट आपको दे दी जाती हैं। उसके बाद में आप BCA के बाद में एमसीए कर सकता है कर सकते हैं अगर आप टीचिंग लाइन में जाना चाहते हैं। अगर आप बीटेक कर आपने बीटेक किया है कंप्यूटर से तो आप एमटेक वगैरह कर सकते हैं, ठीक है। इसके बाद में आपको इसमें कंपनी के अंदर बहुत अच्छे से पैकेज मिलते हैं। मिनिमम सैलरी आज के टाइम देखी जाए तो आपको पच्चीस हज़ार रुपये कम से कम मिलेगी महीने की, अगर आपको कंप्यूटर की थोड़ी ठीक ठाक भी नॉलेज है तो। देखिए, आप कंप्यूटर में पढ़ाई के साथ साथ आप अपना प्रैक्टिकल कार्य पे ज़्यादा ध्यान दीजिए, क्योंकि कम जो भी कार्य होता है कंप्यूटर पे सारा प्रैक्टिकल होता है। BCA course के अंदर आपको प्रैक्टिकल और थ्योरेटिकल थ्योरिकल सारा कार्य सिखाया जाता है। आप जितना अच्छे से कंप्यूटर को सीखेंगे, जितना आप नेटवर्किंग नेटवर्किंग पे, प्रोग्रामिंग पे, लैंग्वेज पे, एच टी एम एल, जावा, इस प्रकार की जो आपकी पढ़ाई है उस पर ध्यान देंगे तो आपको BCA के बाद में अच्छी बड़ी बड़ी एम एन सी कंपनी के अंदर अच्छी बढ़िया पोस्ट मिल सकती है। पोस्ट की बात करें दोस्तों, आपको साइबर सिक्योरिटी, प्रोग्रामिंग, पता नहीं कौन कौन सी IT sector की जितनी भी जॉब हैं वो आप BCA करने के बाद में ले सकते हैं। तो दोस्तों, BCA बहुत अच्छा कोर्स है, बैचलर ऑफ कंप्यूटर एप्लीकेशन। अगर आप करना चाहते हैं तो मैं आपको फिर बता दूं, मात्र आपको इसमें प्लस टू पास होना ज़रूरी है। किसी भी प्रकार की कोई भी इसमें क्राइटेरिया नहीं है कि आप प्लस टू आर्ट्स से हैं, कॉमर्स से हैं, साइंस से हैं। अगर आप कंप्यूटर की दुनिया में कुछ करना चाहते हैं, IT sector में जाना चाहते हैं, आज technical ज़माना है, तो दोस्तों आप BCA कीजिए। BCA बहुत बेस्ट कोर्स है। आपको अगर आप कहीं पे जॉब भी नहीं करते तो आपको वैसे भी अपने लाइफ में काम आने वाला कोर्स है। आप अपने घर पर भी कुछ ऐसे काम कर सकते हैं जो कि कंप्यूटर से घर बैठे बैठे, जैसे कि ऐप वगैरह बनाना, ठीक है, साइट वगैरह बनाना, उससे भी बहुत अच्छे पैसे कमा सकते हैं। तो दोस्तों आप निसंकोच होकर BCA course कर सकते हैं और इस BCA के बाद में आप एमसीए कर सकते हैं, पीजी पीएचडी कर सकते हैं, रिसर्च कर सकते हैं। इस प्रकार दोस्तों अगर आप BCA करना चाहें तो किसी भी अच्छे कॉलेज से BCA करके अपनी लाइफ में, अपने करियर में कुछ नया कर सकते हैं। तो दोस्तों अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब, वीडियो को लाइक करें, ताकि जब भी नई कोई मैं वीडियो डालूँ उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास पहुँचे। Thank.